सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। जून महीने में कई सारे बदलाव हो रहे हैं। जून महीने से राशन से लेकर गैस सिलेंडर तक और साथ ही दोस्तों पीएम किसान से लेकर पेंशन तक कई ऐसे बदलाव हैं जिसका लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप उनकी शर्तों को पूरा करेंगे। यूपी में पंद्रह करोड़ राशन कार्ड धारक हैं और ऐसे कई परिवार हैं जिनकी अभी EKyc नहीं हुई। मतलब अभी बता दें तो सत्तर परसेंट ऐसे परिवार हैं जिन्होंने EKyc नहीं कराई। लेकिन सच यह है कि मीडिया रिपोर्ट की ये सारी खबरें सही है, सच है। यानी कि आप अगर एक राशन कार्ड धारक हैं, अगर आपके यूनिट में पांच लोग, सात लोग, आठ लोग, कितने भी हों, सभी को EKyc करानी होगी। फ्री राशन के लिए अब कार्ड धारकों को करना होगा ये काम, वरना नहीं मिलेगा गेहूं चावल का लाभ। ये भी बताया जा रहा है कि EKyc करने पर ही गेहूं मिलेगा। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है इस पर तो बाद में बात करेंगे। फिलहाल फ्री राशन का लाभ लेने वाले कार्ड धारकों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट सूचना है। राशन की दुकानों पर गेहूं चावल लेने से पहले आपको एक काम तो करना ही होगा, परिवार के हर एक सदस्य को बारी बारी जाकर अंगूठा लगाना पड़ेगा। हालांकि हर महीने नहीं करना, सिर्फ एक बार अगर आप कर देंगे तो ये पता चल जाएगा कि आप इसी राशन कार्ड के सदस्य हैं, यूनिट में शामिल हैं और आपको ये लाभ मिलता रहेगा। ये काम राशन कार्ड में अंकित सभी सदस्यों के लिए जरूरी है। इसके बिना आपको फ्री राशन का लाभ नहीं मिलेगा। राशन कार्ड धारकों को EKyc कराना होगा। राशन कार्ड में जितने भी यूनिट शामिल हैं उन सभी का अंगूठा ई पॉस मशीन में लगाना जरूरी है। राशन कार्ड में शामिल परिवार के सभी सदस्यों का अंगूठा लग जाने पर राशन कार्ड की EKyc हो जाएगी। इसकी प्रक्रिया शुरू भी हो गई है। आने वाले कुछ महीनों में सभी के अंगूठा लगने के बाद EKyc प्रक्रिया पूरी भी होगी और कार्ड में शामिल जिस भी सदस्य का अंगूठा एक भी बार नहीं लगा है उसके यूनिट को ब्लॉक कर दिया जाएगा। यानी अगर आपके राशन कार्ड में छह लोग हैं और एक लोगों ने नहीं लगाया, पांच लोगों ने जा जाके लगा लिया, तो जो छठा आदमी है उसने नहीं लगाया तो उसको ब्लॉक कर देंगे और आपको सिर्फ तीस किलो की जगह पर पच्चीस किलो राशन मिलेगा। इसलिए कोटे की दुकान पर जब भी राशन लेने जाएं तो बारी बारी से परिवार के सभी सदस्य एक एक बार अपना अंगूठा जरूर लगा ले। राशन कार्ड धारकों को कोटे की दुकानों पर ई पॉस मशीन पर अंगूठा लगाने के बाद ही राशन मिलेगा। बताया जा रहा है कि अगर अंगूठा लगाएंगे तो आपको गेहूं ज्यादा मिलेगा या गेहूं मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। जून महीने से राशन वितरण में ये भी बातें सामने आ रही हैं कि गेहूं की पैदावारी ज्यादा होने के बाद अब एक यूनिट पर जो दो किलो गेहूं मिलता था वो तीन किलो हो जाएगा और दो किलो चावल मिलेगा। बाजरा का वितरण समाप्त कर दिया गया है। जिले में करीब पचास परसेंट तक EKyc का काम अभी बाकी है। बात करें पेंशन योजना की कि दिव्यांग निराश्रित महिला वाला पेंशन वगैरह कब मिलेगा, तो इसकी खबर आपको बता दें तो लोकसभा चुनाव चार जून को समाप्त हो रहा है, रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद आपके खाते में पेंशन मिलेगी। बताया जा रहा है कि वृद्ध जनों का पेंशन पहले मिलेगा, दूसरे नंबर पर दिव्यांगों का पेंशन जारी किया जाएगा। खबर तो ये थी कि अप्रैल मई जून में बढ़ा हुआ पेंशन पंद्रह पंद्रह सौ मिलेगा, लेकिन अभी तक ये कंफर्म नहीं हो पाया है कि सरकार कब से इसको जारी करने वाली है और कितना बढ़ा हुआ रकम देगी, क्योंकि नया सत्र भी चालू हो गया है अप्रैल से और अप्रैल से ही बताया जा रहा था कि पाँच पाँच सौ रुपए जुड़कर मिलेगा। तो वृद्ध जनों को तो एक हजार रुपये मिल रहा है हर महीने का, तीन हजार उनको दिया जा रहा है। उनके पेंशन में भी इजाफे की बात सीएम योगी ने की थी। अब जून महीना देखना होगा, दस से पंद्रह के बीच में खाते में पैसा आएगा। सत्यापन हो चुका है, EKyc हो चुकी है, खाते में पैसा उन्हीं को मिलेगा जिन्होंने EKyc कराई है। बढ़ा हुआ पेंशन इस बार जारी होने की ज्यादा उम्मीदें जताई जा रही हैं।
वही पीएम किसान सम्मान निधि का पैसा भी जल्द ही जारी हो जाएगा। और गैस सिलेंडर के अगर आप लाभार्थी हैं तो एक जून से उन्हीं लोगों को गैस सिलेंडर सस्ता मिलेगा जिन्होंने EKyc कराई थी और उनके खाते में सब्सिडी तभी पहुंचेगा। गैस कनेक्शन धारकों को गैस एजेंसी पर जाकर EKyc कराने की बातें गैस कंपनी कर रही है। तो अगर आपने ये नहीं किया तो इसको भी कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। फ़िलहाल के लिए धन्यवाद।